बेखिए इसन कहा नहीं कोई भी धंदा करने जाएं आपको कमपीडिशन का सामना करना पड़ेगा आजकर बहुत लोग पूछते हैं कि स्वल भाई कमपीडिसन मेरा इदार बहुत जादा कमपीडिशन है क्या करेंगे इस तरह से धंदा करेंगे बहुत लोग का eater आता है बहुत लोग फोन करते हैं बहुत लोग WhatsApp ने पूछते हैं competition बहुत जादा है एक को след लाका नीजम存 शबसे पहले क्या चीज है बहुत समझना पड़ेगा आप जब तक नहीं समझोगते हैं आपको competition है لكن competition आपको आगे लेके जाने का एक तरीका होता है मेरा क्याल से मेरा सोचने का मतलब यही है हम लोग सोचते हैं इस तरह से जब तक जिसने competition नहीं है उसमें मज़ा भी नहीं है धन्हाख मतलब होता है competition करना, रिक्स देना, तो आज हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में, कि आपका धन्दा में अगर competition है, आप किस तरह से उसको tackle कर पाएगा, या competition है, तो है क्यू, competition को क्या कर सकते हैं, competition का आगे जा करके हम लोग क्या कर सकते हैं, देखो एक चीज़ सोच के देखो, competition अगर इ मज़ा और कहीं नहीं है, तो मेरा नम सोहल, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल, आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, कि competition को आप लोग किस तरह से handle कर सकते हैं, या धन्दा में जो competition आता है, वो competition को आप किस लेबल से आप अपना हिसाब से उसको manage कर सकते हैं, competition को किस त धन्दा उठा लिए, कोई भी धन्दा, दुनिया में जितना धन्दा है, कोई भी धन्दा उठा लिए, competition तो आपको करना ही पड़ेगा, धन्दा का और एक दूसरा पाट होता है, competition, रिक्स, दोनों चीज आपको लेना पड़ेगा, ये दोनों चीज आप जब लिजेगा न competition को मतलब क्या है, दस लग माल लेजिए, हम लोग दस लोग धन्दा कर रहा है, एक market को उपर, तो दस लोगों में से, जो एक दो लोग क्या है, धन्दा को बना पा रहे हैं, अच्छा से अच्छा धन्दा कर पा रहे हैं, तो उसके लिए क्या है न मजदार चीज हो गया, व सी के लिए competition मज़ा है, यह ओ, competition का आगे जाकर के, दूसरा को competition में डाल रहे हैं, वो competition का मज़ा ले रहे हैं, जिंदेगी गुजार रहे हैं अराम से, और बाकि 8 लोग, वो सोच रहे है कि बहुत ज्यादा competition है, भृई, क्या करें, क्या करें, तो इतना तो आप तो समझ गें आप सोच रहे कि वेल भाई आप तो मज़े में है, बोल तो दिया कि competition मज़ादार चीज है, लेकिन हाला कि बात तो वही घुम फिल के आ जाता है, मेरा माल बीखता नहीं है, जब बीखने जाते हैं, दोकांदर हमको चाराना आटाना के लिए माता सची करता है, होता है, मालूम हम लोग किया है, एक्चुल फील्ट वार्क किये हैं हम लोग, 20-30 किलोमेटर तक रात को 9 बज़े, 10 बज़े, ठंडा, गर्मी, बारी, बीना देखे, छोटना पड़ता था, मालूम है, competition होता है, आज हर एक लोग, ऐसा बात नहीं है कि, आज जो हम मिदनापूर में जो रहे हैं, वो बात अलग है, लेकिन एक दिन ऐसा भी था, कि हम लोग काम स्टार्ट किये थे, मेरा अलाबा ऐसा कोई था नहीं, ऐसा था नहीं, और भी बहुत लोग काम कर रहे थे, तो आज उन लोगों को पीछे छोड़ करके, उनको competition में फेक करके, आज कैसे हम यहां तक पहुचे, यह बहुत लंबा कहानी है, कहानी नहीं है, मेरा जो experience है, मैं जो रस्ता को select किये हैं, मैं जिस तरह से रीक्स लिए हैं, मैं जिस तरह से आगे जानी के लिए सोचे हैं, मेरा सोच क्या है, तो वो ही आपके लिए अगर हम CR करते हैं, तो अगर उसमें थोड़ा बह माल लो, आपका area में 10 लोग या 20 लोग जो है paper plate business कर रहे हैं, जो कि मेरा साथ भी हो रहा था, 10-20 लोग business कर रहे हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, ज्यादा तो 99% लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, जो market में चलता है, वो ही लेकर के पढ़े रहते हैं, हम लोग नया क कुछ करने का सोचते भी नहीं है अरे भाई आप बोलोगे स्वेल भाई नया तो करे तो हम क्यारे क्या मेरा मार्केट में आई टी सी माल चल रहा है या डूपलेक्स माल चल रहा है या केला पता साल पता वही तो चीज चल रहा हम इसमें नया करेंगे क्या इहीं पर तो धंदा बहुत ध्यान से सुनों चाए दुकान कितना है चाए पिने वाला दुकान जो चचा चाए बेशते हैं आपका एरिया में उन्सको आप कितना दिन से जानते हो अगर हम अपना जगा का बात बोला है एक हम लोग जब छोटे छोटे थे जब पड़ाई गरते थे पापा के साथ बाएक जब मार्चेट जाते थे हिम्मद नहीं था तब पापा मार्केट में जब बजार करने जाते थे जो चाए दोकान में बैठके च्हाइक पिटए एड्ड़ा करते थे वह जाए मेरे साथ तो वही चाय बलाक को हम लोग तब से जानते हैं, आज भी वही चाय विक्री कर रहे हैं, आज से 20-25 साल पहले उसका जो हालत था, आज भी उसका वही हालत है, क्योंकि वह सोच लिया है, हमको रोज सुबा 6 बजे दोकान खोलना है, दूत में 500 ग्राम दूत में 2 लीटर पानी म कर सकते हैं, जैसे एक example देंगे, चाय सुटा बार, MBA चाय वाला, हलाकि MBA चाय वाला का भी फ्रॉट हो गया, फ्रैंचाजी सी छोड़के वो मार्केट में अलग नाम खराब कर लिया, लेकिन सोच के देखो, उन लोगों का सोचने का मतलब, वही चाय, जो चाय आज हम लोग 20 से 25 साल पहले, 30 साल पहले, जो हमारे पापा के साथ हम लोग हाथ पकड़ करके, जो बजार में जा करके, जो चाय वाला वो देखते थे, वो ही चाय अलग नहीं, वो भी दूद देता है, पानी देता है, चाय पती देता है, चीनी देता है, मेरा बोलने का मतलब समझो पहले, आप कि भाइ मार्केट में वह चल रहा है केला पता सल पता चोड़ो के पथला माड़ चोड़ो के मोटा पर चोड़ो और और चौछ यह कोह बसकों डाया अले देगा को देगा कड़ोर्य कमालिक अब लगाए Channel 3 चाहर ली ब्लुभी लाकों कमाली ती स्टरह से बिस्ट्रतेंकремNow पड़ेगा हम kamu algún क्या करते है ना जो दस लोग हमारे साथ जो धंदा करते हैं हमारे एरिया में धंदा कर रहें हम छोटा लेविल से बात biz हम लोग छोटा एक एरिया पकड़के ताम करते हैं माल लोग सम्झानी के तरफ से तो बाखी जो लोग जिस पैटन में धंदा कर रहे हैं हम लोग उसी को फॉलो करते हैं जिसका बज़ा से हम लोग क्या है ना ज्यादा से ज्यादा कंपीडिसेन को फेस करना पड़ता है हम लो साल पतTđ बिक्री करना है वह किला-पत्त बिक्री करना है वह प्रिंटिट माल बिक्री करना है वे आईधियस लेकिन तरीक अलग हो ना चाहिए वह- चीज़ जिसको समझ ने आ गया बोह आगे निकल गया इसको समझने नहीं आया जो चाटा को आज सब्सक्राइब बना रहे थे बस आप भी जो बना रहे हैं वही चलते रहेगा आप चाहे पचास साल भी आपका experience हो जाए या 20-30 साल भी experience हो जाए आप कुछ नहीं कर पाऊगा आप अलग से कुछ करने का आपको हिम्मत ही नहीं है आप सोचते नहीं है अपना सोच ऊहीं वगत खतम कर दिया जो आवला नहीं कर सकते न हम चाहते हैं कि हम ज्सक्रा आगे बढ़ रहे हैं हो बहुत ज्युदार कीया है कि बहुत ज्यादा है ऐसे बिएन था जो कि मारकेट में फूट में बैट तक हूटा तो जिसका वैसे हम चाहते हैं कि जो स्ट्रागल करना चाहते हैं जो धंदा करना चाहते हैं जिसको धंदा करने का एक कीड़ा है जो धंदा करना चाहता है लेकिन प्रॉपार गाइट नहीं मिलता है उसको हम लोग उसके लिए आल्वेस रेडी हैं आप आईए मेरा सामने हम लोग select किये हैं क्या चीज हमारे लिए गलत साबीत हुआ था हर एक चीज आगर आपको बताया जाएगा ना तब जाकर क्या आपका लाइप में आपका मेरा मतलब स्था पसानी होगा इसमें आपका failure होने का का जाएगा अपना रस्ता दिखाएगा कि इस तरह से जाओ तो मेरा मेरे ख्यान से तो इसमें आपका failure होने का चांस बहुत जादा कम हो जाता है खिर आपको समझना आ गया होगा कि मेरा बोलने का मतलब गया था जो भी भाई यही competition लेके परिसान है बस ही समझ लो कि बाकी 10 लोग जो कर रहे हैं आप भी वही गर रहा है जिसका परिसे आपको competition का सामने करने पड़ रहे हैं आप अलग से सोच नहीं रहे हैं अलग जब तक नहीं सोचोगे तब तक नहीं आप मज़ा लेपाऊगे बिजिनेस का बिजिनेस का मतलब यहीं होता है आपको ठूंड़ना पढ़ेगा आपका area में आपका Content में आप जो area में शुद्धना करना जाते हैं ऑपड़ना पढ़ेगा ऐसा चीज कि अलग आप क्या दावन सकते हैं वो घर बाटके नहीं हो सकता है आप को फिल्ट बात करना पड़ेगा स्ट्रागल करना पड़ेगा उम्मिद है कि मेरा बोलने का मतलब आप समझ गये होगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर लाइक करिए और चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब करिए और किस बारे में आपको जानना है वो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताईए हमें मैं आपका हर एक कॉमेंट पढ़ता हूँ कोसेश करता हूँ हर एक कॉमेंट का रिपलाई करने का अगर आपका अच्छा कॉमेंट रहे तो जरूर हम आपका कॉमेंट को पर वीडियो भी बना सकते हैं और आप कहां से दे टॉपिक्स लेकर आपको से बात करेंगे दूसरा कोई वीडियो में अभी के लिए जय हिंद जय भारत स्वास्त रहिए अपना माता-पिता का ध्यान रखिए झाल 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 झाल